हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। आज पाव भाजी की रेसिपी लेके आ गई हूँ। कुछ इंग्रेडिएंट्स इस तरह है। आज मैं वेजिटेबल बहुत ली हूँ। गैस पे चढ़ाएँगे कुकर। कुकर हो गया है गरम, उसमें डालेंगे 2 स्पून ऑयल। उसके बाद ऐड करेंगे 1 स्पून जीरा। जीरा चटकने लगेगा तो यहाँ पाव भाजी मसाला 1 स्पून डालेंगे। थोड़ा सा ऑयल में भूनेंगे तो पैकेट में रहता है तो उसका महक निकल जाता है, कभी-कभी बहुत पुराना रहता है। कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किए हैं यहाँ 1 स्पून। 5 में मीडियम साइज़ का टमाटर मोटा-मोटा काट के ले ली हूँ। गोभी ऐड करेंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। आलू में ले ली थी 3 से 4 मीडियम साइज़ का, उसे भी मोटा-मोटा काट के ले ली हूँ। गाजर में 3 ली थी, उसको भी काट के मोटा-मोटा मैं थोड़ा यहाँ चुकंदर में ली थी, कलर इससे बहुत अच्छा आता है। फ्रोजन मटर है, उसे ऐड करेंगे। लौकी भी मैं ऐड कर रही हूँ। यहाँ मैं बैगन ली थी एक। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अच्छे से मिक्स करके पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ ग्रीन वेजिटेबल में इसलिए इतना ली हूँ कि बच्चे ग्रीन वेजिटेबल खाना पसंद नहीं करते हैं और पाव भाजी तो बहुत बच्चों का फेवरेट होता है, इसलिए मैं इतनी ढेर सारी ग्रीन वेजिटेबल डाली हूँ। जैसे लौकी हो गया, बैगन हो गया, बहुत सब्जियाँ मैं डाली हूँ। कुछ यहाँ चॉप किया हुआ अनियन है, कैप्सिकम है, बटर है, नमक, कसूरी मेथी है, पाव भाजी मसाला है, कुछ फ्रेश धनिया की पत्ती है, कश्मीरी लाल मिर्च है। 2 विसल आने के बाद हम खोल के देख लेंगे। देखिए कितनी अच्छी पक के सब्ज़ी तैयार हो गई है। पाव भाजी बनाने के लिए, भाजी बनाने के लिए बड़ा सा बर्तन लीजिए, क्योंकि कुक होने में बहुत मतलब टाइम नहीं लगता है उसको, और जल्दी से कुकिंग बहुत जल्द होता है। मैं 2 स्पून ली थी ऑयल, इसमें ऐड किए हैं बटर कि बटर जलने ना पाए। बिल्कुल बारीक किया हुआ चॉप यहाँ मैं कैप्सिकम ली हूँ, मैं चॉपर में चॉप की हूँ। यहाँ अनियन डाल रहे हैं 3। अच्छे से मिक्स करेंगे, ज़्यादा पकाना नहीं है हमें। मैं ऐड कर दी अदरक लहसुन का पेस्ट 2 स्पून। अच्छे से मिक्स करेंगे।
खूब अच्छे से भूनेंगे। अब ऐड करेंगे पाव भाजी मसाला, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च में ऐड कर रही हूँ, टू स्पून ली थी, थोड़ा बचा ली हूँ। कलर इससे बहुत अच्छा आता है। आप यहाँ ग्रीन चिली का भी यूज कर सकते हैं, मैं स्किप की हूँ, मैं नहीं डाली हूँ। अब कसूरी मेथी डाल देंगे, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है। इस रेसिपी से एक बार आप लोग बनाइए, बहुत ही इजी है और बहुत बन के टेस्टी तैयार होता है। नमक मैं थोड़ा वहाँ कम डाली थी तो इसलिए ऐड कर रही हूँ। कुछ फ्रेश धनिया पत्ती ऐड कर रही हूँ, अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए अच्छा से मसाला भून के एकदम तैयार हो गया है। अब यहाँ ऐड कर देंगे जो सब्ज़ी बनाए थे भाजी वाला। बड़ा बर्तन लेंगी तो आपको भूनने में और बनाने में बहुत आसान रहेगा, छोटा बर्तन रहेगा तो परेशानी होगी आपको। इसको तेज़ आंच पे पकाएंगे। इसको मेसर से खूब अच्छा से मैश कर लेंगे। बहुत ठीक नहीं रखना है। अभी इसमें नींबू का जूस मैं डाल रही हूँ। पानी थोड़ा सा ऐड करेंगे क्योंकि बिल्कुल गाढ़ा नहीं रखना है, क्योंकि ये उतरने के बाद गैस से बहुत ही इसको इतना ही पतला रखना है। अच्छे से उबाल आने देंगे। देखिए भाजी बन के तैयार हो गया है। ब्रिटानिया का मैं पाव ली हूँ। थोड़ा सा डालेंगे बटर। बटर मेल्ट होने लगा है। इसमें पाव भाजी मसाला डालेंगे। यहाँ आप भाजी का भी यूज कर सकते हैं। मेरे बेटे को नहीं पसंद है, इसलिए मैं पाव भाजी मसाला डाल के थोड़ा धनिया पत्ती में ऐड की हूँ। उसके बाद अच्छे से पाव सेक लेंगे। गर्मा गर्म पाव भाजी खाइए। भाजी तो इतना टेस्टी बना है, पाव भाजी खाइए। मैं तो ये कहूँगी कि इस रेसिपी से एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करिए, बच्चे भी खुश और बड़े भी खुश। चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। यहाँ थोड़ा सा मैं नींबू ली हूँ, बारीक कटा हुआ मैं प्याज ली हूँ, थोड़ा सा बटर ऐड किए। I hope कि मेरी वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बताइए कि मेरा वीडियो कैसा आप लोग को लगता है और आप लोग कहाँ से देख रहे हैं और मेरी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है, कमेंट बॉक्स में लिखिए।